चिड़िया के बेटे कुकू ने अभी नया नया ही उड़ना सीखा था। वो पहली बार अकेला अपने घर से बाहर जाने वाला था। कुकू बेटा, अच्छे पक्षियों से दोस्ती करना और बुरे पक्षियों से दूर ही रहना, किसी से लड़ाई ना करना और कभी भी भोजन के लालच में घर से ज़्यादा दूर ना जाना। मैं अपनी मम्मा का कहना मानूँगा। और हाँ, याद आया, कालू कौवे का बेटा बहुत शरारती है, उससे कोई बात ना करना। अगर तुमसे दोस्ती करना चाहे तो उसकी बात ना मानना। फिर कुकू अपने घर से निकलता है। उसे उड़ते हुए बहुत मजा आ रहा था। वो उड़ते हुए जा रहा था कि उसे एक अमरूद का पेड़ नजर आता है। वो उस पेड़ पर बैठ जाता है और अमरूद खाने लगता है। जग्गू कौवा जो बहुत ही शरारती था, वो भी वहाँ आ जाता है।
कुकू, आज अकेले ही घूम रहे हो?
हाँ, मगर तुम यहाँ से जाओ। मम्मा ने कहा था कि शरारती पक्षियों से दूर ही रहना।
तुम्हारी मम्मा ने मुझे शरारती कहा, मैं अभी तुम्हें सबक सिखाता हूँ। कुकू, मैं झरने पर जा रहा था। मेरी तितलियों से दोस्ती है। रंग बिरंगी तितलियाँ बहुत सुंदर हैं। मेरी सब दोस्त हैं।
अच्छा तितलियाँ, तितलियाँ तो मुझे भी बहुत पसंद हैं।
तो फिर चलो, मैं तुम्हें भी अपनी दोस्तों से मिलवाता हूँ। उनके पंख बहुत सुंदर हैं। वो मुझसे बातें भी करती हैं।
मेरा भी तितलियों से बातें करने को बहुत मन करता है, परंतु अगर मम्मा को पता चल गया तो फिर?
हम यूं गए और यूं आए, तुम्हारी मम्मा को कैसे पता चलेगा?
कुकू जग्गू की बातों में आ जाता है और अपनी मम्मा की परवाह किए बिना जग्गू के साथ चला जाता है। जग्गू कौवा कुकू को दूर वीराने में ले जाता है और एक पेड़ की डाल पर जाकर बैठ जाता है। यहाँ तो झरना नहीं है।
तुम यहाँ बैठो, मैं अभी अपनी दोस्त तितलियों को बुला कर लाता हूँ।
जल्दी आना जग्गू, मुझे डर लग रहा है।
मैं अभी आया।
फिर जग्गू वहाँ से चला जाता है।
अब इसे पता चलेगा जब रात इस वीराने में गुजारेगा।
जग्गू कौवा ऐसा सोचते हुए वापस अपने घर चला जाता है। शाम हो जाती है। कुकू की मम्मा बहुत परेशान थी। वो अपने बेटे को इधर-उधर पूरे जंगल में देखती है। कुकू उसे कहीं भी दिखाई नहीं देता। फिर चिड़िया रोती हुई कौवे के घर जाती है।
गोरी बहन, मेरा कुकू सुबह से गया हुआ है, अभी तक नहीं लौटा। क्या आपने उसे कहीं देखा है? इससे पहले कि गोरी बोलती, जग्गू तुरंत बोलता है।
आंटी आंटी, मैंने देखा कि कुकू को एक बिल्ली ने पकड़कर खा लिया। मैंने बिल्ली को भगाने की बड़ी कोशिश की, परंतु वो बिल्ली इतनी मोटी ताजी थी कि भागी ही नहीं।
ये सुनकर चिड़िया और भी रोने लग जाती है। कुकू, मेरे बेटे, मैंने क्यों आपको घर से बाहर भेजा? अगर मुझे पता होता तो मैं आपके साथ ही जाती। <laughs> चिड़िया ऐसे रोते हुए घर वापस चली जाती है।
मम्मा मम्मा, कुकू को तो मैं आज वीराने में छोड़ आया था। वहाँ उसे सच में किसी बिल्ली ने खा लिया होगा। बेटा, तुमने ऐसी शरारत क्यों की? मम्मा, कुकू बता रहा था कि उसकी मम्मा ने उसे मुझसे बात करने से मना किया है। बस इसी बात पर मुझे गुस्सा आ गया।
अच्छा, अब चुप कर जाओ और किसी को बताना ना कि तुम उसे वीराने में छोड़कर आए हो। रात को वीराने में बैठा कुकू रो रहा था।
मम्मा, मुझे माफ़ कर दें, मैंने आपकी बात ना मानकर बहुत बड़ी गलती की। जग्गू मुझे झूठ बोलकर यहाँ छोड़ गया है। मुझे तो घर के रास्ते का भी पता नहीं है, मैं कहाँ जाऊँ? <laughs> मैं क्या करूँ?
छोटा कुकू बैठा ऐसे रो रहा था कि उड़ते उड़ते कबूतर वहाँ आ जाता है, जो किसी काम से दूसरे जंगल गया हुआ था।
कुकू बेटा, इतनी रात को तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
फिर कुकू कबूतर अंकल को सारी बात बताता है।
वो कौवा तो पूरे जंगल में मशहूर है शरारतें करने में। आपने उस कौवे की बात मान ली और अपनी मम्मा की बात नहीं मानी। अंकल सॉरी, मैं भूल गया था, बस मैं तितलियां देखने के लालच में यहाँ आ गया था।
फिर कबूतर कुकू को साथ लेकर उसके घर की तरफ उड़ता है। चिड़िया अपने बेटे को कबूतर के साथ देखकर बहुत खुश होती है। आज अगर कबूतर ना आता तो कुकू को सच में कोई जंगली जीव खा जाता। कुकू बहुत खुश था और फिर वो अपनी मम्मा से वादा करता है कि वो हमेशा अपनी मम्मा का कहना मानेगा, क्योंकि मम्मा को सब पता होता है क्या अच्छा है और क्या बुरा। चिड़िया सुबह से जंगल में उड़ रही थी, परंतु आज उसे अभी तक दाना नहीं मिला था। वो थक हार कर नदी किनारे बैठ जाती है। आज तो लग रहा है कि खाली हाथ ही वापस घर जाना पड़ेगा। गुड़िया तो भूखी भी सो जाएगी, मगर कुकू बहुत जिद्दी है, वो तो कुछ खाए बिना नहीं सोएगा।
अब मैं क्या करूं? चिड़िया बैठी ऐसे खुद से बातें कर रही थी कि उसकी नज़र नदी के पानी पर जाती है। वहाँ एक ताज़ा तरबूज पानी में तैरता हुआ उसकी दिशा में ही आ रहा था, जिसे देख चिड़िया बहुत खुश हो जाती है। चिड़िया वो तरबूज पानी से निकालती है और अपने घर की तरफ उड़ती है। सरप्राइज! देखें तो आज मैं अपने बच्चों के लिए क्या लाई हूँ।
तरबूज, तरबूज, मम्मा ये मेरा है, ये मेरा है।
नहीं, मैं भी लूंगी। कुकू बेटा, ये तरबूज बहुत बड़ा है, इसे खाकर आप दोनों बहन भाई का पेट भर जाएगा।
मम्मा मुझे ज़्यादा देना, मैं बड़ा हूँ।
अच्छा अच्छा बेटा कुकू, आप ज़्यादा ही ले लेना। फिर मम्मा चिड़िया रसोई से तेज चाकू लेकर अपने दोनों बच्चों को वो तरबूज काट कर दे देती है। बच्चों, आप बैठकर तरबूज खाओ और मैं कबूतर से मिलकर आती हूँ, उसे कल से तेज बुखार है। मम्मा चिड़िया कबूतर के घर चली जाती है।
मम्मा ने ये वाला तरबूज मुझे दिया था।
मम्मा ने हम दोनों को बराबर दिया था, मैं अपना हिस्सा तुम्हें नहीं दूंगी।
मैंने मम्मा को बताया था मैं बड़ा हूँ, मैं ज़्यादा लूँगा।
दोनों बहन भाई में इस बात पर लड़ाई शुरू हो जाती है। कुकू तो कुछ ज़्यादा ही गुस्से वाला था। वो गुस्से में पास में पड़ा चाकू उठाकर गुड़िया को डराने की कोशिश करता है कि चाकू गुड़िया के पंख पर लग जाता है और गुड़िया के पंख से खून निकलना शुरू हो जाता है। मम्मा, मम्मा, कुकू भाई ने मेरे चाकू मार दिया, मेरे पंख से खून निकल रहा है। मम्मा, मम्मा बहुत दर्द हो रहा है। ये सब देख तो कुकू भी बहुत डर जाता है।
बहना मुझे माफ़ कर दो प्लीज़ बहना, मैंने जानबूझकर थोड़ा मारा है, मैं तो बस आपको डरा रहा था।
गुड़िया रोए जा रही थी और कुकू अपनी बहन को चुप करवा रहा था।
मैं कपड़ा बांध देता हूँ अपनी बहन के, मेरी बहन जल्दी ही ठीक हो जाएगी। गुड़िया आप मेरे हिस्से का तरबूज भी खा लो, सच, मैं सच कह रहा हूँ।
नहीं, मेरे पंख में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे मम्मा के पास जाना है।
गुड़िया प्लीज मम्मा को ना बताना, वरना मम्मा मुझे बहुत मारेंगी।
फिर कुकू गुड़िया के पंख पर एक कपड़ा बांध देता है।
गुड़िया बहन, ये मेरा एक रुपया भी आप रख लें, मैं अपनी हर स्वादिष्ट चीज़ आपको दे दिया करूँगा। प्लीज़ मम्मा को ना बताना।
ऐसे ही उनकी मम्मा भी घर आ जाती है। गुड़िया चुप होकर बैठ जाती है। तरबूज खा लिया मेरे बच्चों ने। अरे ये क्या, तरबूज तो ऐसे ही पड़ा है।
मम्मा, वो वो ऐसा है कि
गुड़िया, मेरी बच्ची, आपके पंख से तो खून बह रहा है। क्या हुआ गुड़िया, आपके पंख पर चोट कैसे आई? थोड़ी देर तो गुड़िया चुप रहती है, फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है। मम्मा मम्मा, भाई ने तरबूज छीनते हुए मेरे चाकू मार दिया। गुड़िया रोते हुए अपनी मम्मा को बताती है। अब जल्दी चलो चलो बेटा, ये तो बहुत गहरा जख्म है, हमें बुलबुल दी के पास जाना होगा। अगर खून ना रुका तो कुछ भी हो सकता है। तुम्हें तो मैं आकर देखती हूँ। फिर मम्मा चिड़िया पहले वो चाकू उठाकर रसोई में ऊंची जगह रखती है और फिर गुड़िया को साथ लेकर बुलबुल दी के पास चली जाती है। घाव गहरा है, स्टिचिंग करना पड़ेगी। मम्मा, दर्द तो नहीं होगा? नहीं मेरी जान, बस थोड़ी ही देर में आप ठीक हो जाओगी। फिर बुलबुल गुड़िया के घाव पर स्टिचिंग कर देती है। चिड़िया बहन, मैंने माना कि बच्चे ऐसा कर सकते हैं, परंतु बड़ी गलती आपकी है जो बच्चों के पास चाकू रखकर आप कबूतर की तरफ गईं। वो तो अच्छा हुआ आप ठीक समय पर आ गईं, नहीं तो इस घाव से खून रुकने वाला नहीं था। मम्मा, अब मैं ठीक हूँ, दर्द भी रुक गया है। मम्मा प्लीज भाई को कुछ ना कहना, गलती मेरी ही थी, मैंने ही भाई से तरबूज छीना था पहले। गुड़िया अपने भाई को मम्मा की पिटाई से बचाने के लिए ऐसे झूठ बोलती है। फिर मम्मा चिड़िया गुड़िया को साथ लेकर अपने घर चली जाती है। कुकू बेटा, अगर गुड़िया बहन मर जाती तो फिर आप क्या करते, कहाँ से बहन लेते?
मम्मा, मुझे माफ कर दें गुड़िया बहन, मेरे कारण आपको दर्द हुआ। मैं फिर कभी आपसे लड़ाई नहीं करूँगा। पहले आप भोजन खाओगी और बाद में मैं।
मुझे पता है भैया, आपने कौन सा मेरे चाकू जानबूझकर मारा था। जब मम्मा पापा घर में ना हो तो बच्चों कभी भी ऐसी लड़ाई नहीं करते। चलो दोनों गले मिलो। ऐसे कुकू और गुड़िया फिर कभी लड़ाई ना करने का वादा करते हैं। प्यारे दोस्तों, अपने घर में बच्चों के पास कोई भी खतरनाक या तेज धार वाली चीज ना रखें, क्योंकि बच्चे तो बच्चे होते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता। आपका धन्यवाद।